तो जो Google Chrome है वो आपका एक वेब ब्राउज़र है, ठीक है। और ये यूज़र फ्रेंडली और इसका interface जो है एकदम यूज़र फ्रेंडली है कि आपको सारी चीज़ें नेविगेट करने का ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, मतलब in front of of you आपको सारा चीज़ दिखता रहता है, ठीक है। ये एक्सटेंशन को सपोर्ट करता है। जैसे अगर आपको कभी, जैसे आपने अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट लिया हो तो स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको कोई एडिशनल सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल नहीं करना पड़ता है। अपने थ्री फिंगर से किसी में power button and volume button को प्रेस करते हैं तो आपका स्क्रीनशॉट ले ले पाते हैं। बट Chrome में क्या है कि अगर आप कोई आ, किसी पर्टिकुलर एरिया को स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक एक्सटेंशन ऐड कर सकते हैं। कोई आपका माउस का कर्सर का चेंज करना चाहते हैं Chrome पे जब यूज़ कर रहे हो तो उनके लिए अलग एक्सटेंशन यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक्सटेंशन को भी सपोर्ट करता है, एडिशनल फीचर ऐड करना चाहते हैं उसको भी ये सपोर्ट करता है। इसमें है कि आपका रेगुलर अपडेट भी आते रहता है, ये यूज़र से फीडबैक लेते हैं और हर अपने अपडेट्स में कुछ ना कुछ नया फीचर्स ऐड करते जाते हैं, ठीक है। Now the it is a most widely used web browser globally. ये पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला ब्राउज़र बन चुका है। तो ये छोटा सा इंट्रोडक्शन था Google Chrome के बारे में, और ये 2008 में लॉन्च्ड हुआ था फर्स्ट टाइम बाय गूगल, ठीक है। तो ये गूगल का प्रोडक्ट है जो कि Google Chrome ये वेब ब्राउज़र है, ठीक है। तो मैं अभी आपको थोड़ा सा और चीज़ें डिटेल्स में बताऊंगा इनका Google Chrome का कि कैसे आप इंस्टॉल करेंगे, कैसे क्या चीज़ करेंगे। तो जब भी आप अपने सिस्टम ओपन करते हैं, जब आप न्यू न्यू सिस्टम लेते हैं, पीसी लेते हैं, लैपटॉप लेते हैं, उस टाइम आपके सिस्टम में डिफ़ॉल्ट Chrome इंस्टॉल नहीं होता है। तो इनको इंस्टॉल कैसे करेंगे वो चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ। तो आपको सिंपली जो आपका जैसे किसी भी जिसमें अगर विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें आपको बिंग, ठीक है, एक वेब ब्राउज़र मिलेगा जो कि माइक्रोसॉफ्ट का है। तो आप विंडोज़ बटन प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड से और वहाँ पे सर्च करेंगे बिंग, ठीक है, बिंग या फिर एज सर्च कर सकते हैं। एज इनका वेब ब्राउज़र है और मैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एज पे क्लिक करूँगा, ये ओपन हो जाएगा। जैसे ही ओपन होगा आपको Google Chrome के लिए यहाँ पे सर्च करना है, यहाँ पे टाइप करके Google Chrome, Google Chrome search करेंगे या Google Chrome download कर लेंगे, जो भी आपको अच्छा लगे वो सर्च कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट लिंक आ रहा है Google Chrome download, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा रिलोड होने में। ये टेक इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ।
या देखिए जब यहाँ पे आ गया तो आपको दे रहा है डाउनलोड Chrome करने के लिए। जैसे ही मैं इस पे यहाँ पे डाउनलोड Chrome पे कर, करूँगा क्लिक तो हमारे पास Chrome का जो सॉफ्टवेयर लिंक है वो डाउनलोड होना स्टार्ट होगा ऑटोमेटिकली। अगर नहीं हो रहा है तो यहाँ पे आप डाउनलोड Chrome मैनुअली भी कर सकते हैं। अगर ऑटोमेटिक वो स्टार्ट नहीं हो रहा डाउनलोड होना तो आप यहाँ पे क्लिक करके देखिए यहाँ पे Chrome सेटअप टू आ रहा है। मैंने पहले भी कर रखा है इसलिए यहाँ पे टू आ रहा है। अगर आप फर्स्ट टाइम करेंगे तो वो टू नहीं आएगा, ओनली Chrome सेटअप आएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप अपनी Chrome को डाउनलोड कर सकते हैं। और इंस्टॉल करने का तरीका है कि आपका जो भी ये फोल्डर जहाँ भी डाउनलोड होगा वहाँ पे आप जाएंगे और इसको ओपन करेंगे डबल क्लिक करके, और आपसे वो पूछेगा परमिशन, यस कर देंगे और देन इंस्टॉल ये हो जाएगा। जब इंस्टॉल हो जाएगा तो ये आपका जो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र्स हैं आपका माइक्रोसॉफ्ट एज ही रहेगा। तो हम कैसे चेंज करेंगे कि हमारा जब भी मैं कोई लिंक पे क्लिक करूँ, अगर किसी ने व्हाट्सएप पे आपको लिंक सेंड किया, आप उसको ओपन करेंगे तो वो माइक्रोसॉफ्ट एज में ओपन होगा। तो आप चाहते हैं कि मेरा जो कोई भी लिंक मैं क्लिक करूँ, जहाँ भी हाइपर लिंक है वगैरह वगैरह मैं क्लिक करूँ तो हमारा वो Google Chrome में ओपन हो। तो आप उसको कैसे कर सकते हैं, आपको सिंपली क्या करना है, अपने विंडोज़ बटन प्रेस करने हैं, यहाँ पे जाना है सेटिंग्स में, इनके सेटिंग्स में चले जाइए, यहाँ पे आप जाइए ऐप्स के अंदर और डिफ़ॉल्ट ऐप्स के अंदर चले जाइए और डिफ़ॉल्ट ऐप्स के अंदर जा करके आपको यहाँ पे चूज़ करना है। जैसे यहाँ पे वेब ब्राउज़र्स है, तो अब मेरा अभी पहले से Google Chrome है इसलिए Google Chrome शो कर रहा है। आपका एज होगा तो यहाँ पे एज शो करेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जिस भी ऑप्शन को आप, जैसे यहाँ पे देखिए गूगल माइक्रोसॉफ्ट एज आ रहा है, Google Chrome आ रहा है, Internet Explorer, Opera, internet browser, जितने भी आप ब्राउज़र्स रखेंगे अपनी सिस्टम इंस्टॉल रखेंगे वो सारा का सारा यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा। जिसको भी आप डिफ़ॉल्ट बनाना चाहते हैं उनको आप डिफ़ॉल्ट बना सकते हैं। जैसे मैं अब इसको बनाना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पे आ गया। मैं अब इसको अगेन अपना Google Chrome करना चाहता हूँ, Google Chrome आ गया। तो इस तरह से आप अपना डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र बना सकते हैं कि आपका कोई भी लिंक्स वगैरह अगर ओपन करना है आपको तो वो डायरेक्टली आप जैसे ही लिंक पे क्लिक करें वो Google Chrome में ही ओपन हो। तो ये डिफ़ॉल्ट ऐप्स इस तरह से आप उसको सेट कर सकते हैं कि Google Chrome को डिफ़ॉल्ट ऐप्स कैसे सेट करना है। ना मैं कुछ interface के बारे में बात करता हूँ कि आपका जो भी personal Google works Google Chrome है वो कैसा आपका interface आएगा। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली Google Chrome अभी सर्च करता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे Google Chrome आ गया और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये फर्स्ट टाइम इस तरह से आ रहा है। तो यहाँ पे मेरे पास इतने सारे आ रहे हैं बिकॉज क्योंकि मेरे पास मल्टीपल अकाउंट्स को मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर रखा है। तो मैं अगर पर्सनल पर बात करूँ, यहाँ पे मैं आता हूँ, ठीक है, अगर तो इस तरह से आपका फर्स्ट टाइम इस तरह से ओपन होगा।
जो मैंने अभी पिछला जो स्लाइड आपने देखा था वैसा आपका ओपन नहीं होगा, क्योंकि आपके पास फर्स्ट टाइम आपका सिंगल यूज़र होगा और सिंगल ये चीज़ होगा तो वो वहाँ पे दिखेगा। अब क्या करता हूँ मैं कि मान लीजिए कि आपके पास दो ईमेल आईडी है, एक हो गया आपका पर्सनल और एक ऑफिशियल। तो आप पर्सनल को और ऑफिशियल को दोनों को अलग-अलग विंडोज़ में बाइफर्केट कर सकते हैं, ठीक है, अलग-अलग यूज़र ऐड कर सकते हैं। कैसे ऐड करेंगे मैं वो भी बता देता हूँ आपको कि जो फर्स्ट टाइम जब आप ऐड करेंगे और वो आपसे जीमेल आईडी और आपका पासवर्ड इंटर करने के लिए बोलेगा और आप इंटर कर लेंगे प्रॉपर, देन ये interface आने के बाद यहाँ पे आपको टॉप में जो यूज़र आइकन दिख रहा है आपका, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए यहाँ पे अदर प्रोफाइल्स दिख रहा है, तो आप प्रोफाइल यहाँ पे बना सकते हैं। कैसे? यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करके और आप यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करेंगे और अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल करके साइन इन कर लेंगे, तो आपका जो अकाउंट का लिस्ट होगा वो इस तरह से यहाँ पे ऐड होता जाएगा। अब मुझे उसका इसका बेनिफिट क्या है कि आपको जैसे आपका जो ऑफिशियल ईमेल है, ठीक है, उस पर कि कोई लिंक आया और वो रिस्ट्रिक्टेड है कि वो केवल आप ही एक्सेस कर सकते हैं, तो ऑफिशियली एक्सेस कर सकते हैं, तो वो आप अपने इस पर्सनल चीज़ों में ओपन करेंगे तो वो ओपन नहीं होगा बिकॉज आपकी उस आईडी पे वो एक्सेसिबल नहीं है। सो, जब भी आप ऐसे प्रोफाइल क्रिएट कर लेंगे तो आप इस प्रोफाइल में ही आप जा करके कुछ भी कर सकते हैं, वो आपको रिस्ट्रिक्टेड रहेगा और वो उस ईमेल आईडी में उस प्रोफाइल में चलता रहेगा। इसलिए ये चीज़ ज़रूरी है कि आप जो भी जब अगर आपके पास दो चीज़ें हैं तो आप उनको प्रोफाइल में क्रिएट करके ये बना लीजिए। कैसे बनाना है मैंने आपको बता ही दिया कि ऐड पे क्लिक करना है और साइन इन करने साइन इन पे क्लिक करके यहाँ पे जैसे साइन इन करेंगे आपका ईमेल आईडी मांगेगा, ईमेल आईडी डाल करके नेक्स्ट करेंगे तो पासवर्ड मांगेगा और देन पासवर्ड डाल करके आप इसको सेट कर सकते हैं, तो आपका प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका होम स्क्रीन दिखता है Google Chrome का। अब देखिए जैसे है कि कोई भी Googleworkspace का जो ऐप्स की एक्सेस है वो कहाँ से आप करेंगे, तो ये स्क्रीन आने के बाद, ये चीज़ आने के बाद, interface आने के बाद आप सिंपली ये जो आपका नाइन डॉट्स बटन दिख रहे हैं, इनका Googleapps नेम है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सारा का सारा जो भी Googleworkspace में आता है चीज़ें, उन सभी को एक्सेस कर पाएंगे। यहाँ पे बहुत सारा चीज़ें हैं, बट जो मैनुअली मैंने आपको बताया वो वो वही चीज़ें हैं जो कि प्रोडक्टिविटी में यूज़ होते हैं। ठीक है, तो हम इन पे सारे बात करेंगे भी आगे अपने वीडियोज़ में। तो ये आपको मैंने बता दिया कि यहाँ से हम एक्सेस करते हैं। कहाँ से एक्सेस करेंगे? इस Googleapps के बटन से। ठीक है, अपने सारे गूगल प्रोडक्ट्स को यूज़ कर सकते हैं जो Googleworkspace में आते हैं। नाउ अब बात आती है कि मैं थोड़ा सा इसका interface के बारे में बता दूं कि फर्स्ट टॉप में कि कोई भी विंडोज़ है उनका टॉप क्या होता है, टाइटल बार। टाइटल बार हो गया आपका। ये चीज़ क्या होगा, टैब है कि अगर आपको न्यू टैब और भी ओपन करना चाहते हैं, प्लस बटन पे क्लिक करेंगे और प्लस पे करेंगे तो ये न्यू टैब ओपन होता जाएगा। यह शॉर्टकट भी आप यूज कर सकते हैं कंट्रोल टी। अगर विंडोज़ क्लोज करना है कंट्रोल डब्ल्यू कर दीजिए तो विंडोज़ क्लोज हो जाएगा। विंडोज़ नहीं सॉरी टैब क्लोज होगा। अगर मान लीजिए आपने कुछ यहाँ पे सर्च किया, जैसे मैंने अभी लिखता हूँ what is गूगल सूट, मैं अगर आपको दिखाऊं यहाँ पे, तो इस तरह से मैंने सर्च किया और सपोज that मैंने एक नया टैब टैब ओपन किया और इसको क्लोज कर दिया। तो मैं चाहता हूँ कि जो मेरा बैक बैक टैब है जो मैंने अभी क्लोज किया करंटली, उसको मुझे रीओपन करना है। तो मैं क्या करूँगा, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और टी बटन प्रेस करूँगा, जो हमारा प्रीवियस टैब था वो ओपन हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से हम प्रीवियस टैब को ओपन करते हैं। आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि छोटे छोटे आइकन्स हैं, इनका क्या मतलब है कि जैसे अभी मैंने सर्च किया, अब यहाँ पे आ जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए ये हाईलाइट है, बट इसमें आप देखेंगे कि ये अनहाईलाइटेड है। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें आप एक एक स्टेप फॉरवर्ड आ गए हैं, अब बैकवर्ड जा सकते हैं। मैंने बैकवर्ड किया, अब देखिए यहाँ पे फॉरवर्ड आ गया। तो आप जितने स्टेप आपने सर्च में क्लिक करेंगे लिंक पे, जैसे मैंने अभी यहाँ पे क्लिक कर दिया, तो एक अब मैं दो बार पीछे जा सकता हूँ, ये वन, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आ रहा है वन और टू, मैंने दो बार आ गया ये। और ये चीज़ें है आपका कि आप जितने भी सर्च करते हैं कि अगर कोई पहले से चीज़ें सर्च किया हुआ, आप इन चीज़ों को जा कर के यहाँ पे रिसेंटली क्लोज्ड टैब्स जो होते हैं उनको भी देख सकते हैं। कहाँ पे, ये ड्रॉप डाउन बटन के को ओपन करके यहाँ से। ठीक है, तो आपको आई होप ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी अभी ऊपर वाली। यहाँ पे आपका है कंट्रोल बटन, जिसको कि आप यूज़ करके अपने Chrome को, अपने Chrome विंडो को मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज कर सकते हैं। नाउ जो मैंने आपको बात कर रहा था एक्सटेंशन का कि एक्सटेंशन ऐड करना, जैसे यहाँ पे देखिए मुझे ये मैंने एक्सटेंशन ऐड किया है आई ड्रॉपर। आई ड्रॉपर क्या होता है कि मैंने ऐड किया है, आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि कैसे एक्सटेंशन वर्क करता है Google Chrome के साथ। जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे सर्च किया, अगर यहाँ पे मैंने सर्च किया और सपोज़ मैं कोई इमेज पे आ जाता हूँ और मैंने यहाँ पे इमेज आया और इस इमेज का मैं कलर लेना चाहता हूँ, सपोज़ that कि मैं यहाँ पे ये जो रेड कलर है इसको मैं पिक करना चाहता हूँ, मुझे नहीं पता है कि इसकी कलर को कोड क्या है, तो मैं क्या करूँगा, इसको ओपन करूँगा और यहाँ पे कलर पिकर एक बार मैंने ओपन कर दिया, pick colour from the web पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आप देखेंगे क्लिक करेंगे तो ये हमारा कलर ले लिया और यहाँ पे कलर ये हो गया और इस कलर पे मैं क्लिक करूँगा तो ये देखिए यहाँ पे पूरा कोड वगैरह आ गया, सिलेक्टेड कोड जो भी हमारा है, हैक्स वैल्यू, एच एस एल और आर जी बी, सारे के सारे कोड इसने हमें दे दिया। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, एक्सटेंशन ऐड करके अपना कोई छोटा छोटा वर्क को ईजी कर सकते हैं। किसके साथ, Google Chrome का ये फीचर है जिसको कि हम एक्सटेंशन ऐड करना बोलते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। नाउ ये जो आपका बटन दिख, ये एक बॉक्स दिख रहा है, अगर यहाँ पे देखेंगे ये ब्लैंक है, तो ये क्या है, सर्च बॉक्स है। ठीक है, यानी कि इसको हम लोग बोल सकते हैं यू आर एल बार, इसको हम लोग बोलते हैं यू आर एल बार, मतलब कोई भी लिंक्स वगैरह हो वो आप इसको इसमें पेस्ट करेंगे, देन वो गूगल पे सर्च होगा, गूगल पे वो एक्टिव होगा।
ठीक है। नाउ उसके जस्ट नीचे आप देखेंगे इस साइड आपको ये बुकमार्क है। बुकमार्क क्या होता है कि अगर कोई Chrome वगैरह पे आप हैं, कहीं पे चीज़ें कर रहे हैं तो आप उनका ऐड करना चाहते हैं। जैसे मैं इसको इसको बंद कर दूं और मैं एक दूसरा मैं आपको कोई प्रोफाइल ओपन करके जहाँ पे मैं ऐड नहीं कर रहा हूँ वो इसको दिखा देता हूँ आपको। जैसे ये मेरा एक और है, जैसे यहाँ पे देखेंगे आप कि इसका interface चेंज है, कैसे है वो भी मैं दिखाऊंगा कैसे हम फोटो वगैरह ऐड करते हैं वो सारी चीज़ें। ना मैं बुकमार्क का भी बात कर रहा था, तो यहाँ पे देखेंगे आप, जैसे मैं यहीं पे सर्च करता हूँ कि Googleworkspace या गूगल Googleworkspace क्या है, तो मैंने Googleworkspace सर्च किया और मैं चाहता हूँ कि ये जो पेज ओपन हुआ इसको बुकमार्क करना, ठीक है। तो बुकमार्क कैसे करेंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये स्टार बटन, ये है बुकमार्क। जैसे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऑल bookmarks डन कर देंगे तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे मेरा नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि हमने ऑल bookmarks में इसको इंसर्ट किया है। अगर हम इसी को यहाँ पे जा करके और मैं दूसरा चीज़ें सर्च करता हूँ, गूगल सूट, गूगल सूट मैंने सर्च किया और मैं इस पेज को बुकमार्क करना चाहता हूँ और यहाँ पे करके और ऑल पे जगह पे मैं बुकमार्क बार्स कर दूंगा, बार पे क्लिक कर दूंगा और डन कर दूंगा। तो ये चीज़ें देखिए यहाँ पे आ गया, गूगल सूट का आ गया ना, पहले ये था डिस्कॉर्ड का या गूगल सूट का आ गया। तो इस तरह से हम अपने अलग अलग फोल्डर भी बना करके बुकमार्क को हम लोग सेव कर सकते हैं। उनको एक्सेस कहाँ से करेंगे, यहाँ से करेंगे, या फिर यहाँ पे जा कर के भी आप इनको चीज़ों को ऐड और बुकमार्क को देख सकते हैं। बुकमार्क एंड लिस्ट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जो भी मैंने बुकमार्क ऐड किया वो चीज़। यहाँ पे शॉर्टकट भी देख सकते हैं कि कंट्रोल डी से बुकमार्क को आप बुकमार्क कर सकते हैं और कंट्रोल शिफ्ट डी से बुकमार्क हटा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इनको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको शो बुकमार्क बार शो करना है, कंट्रोल शिफ्ट बी से आपका बुकमार्क शो होगा और हाइड होगा, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ पे इनको यूज़ कर सकते हैं। नाउ जब भी आप देखेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे जो आपके हैं, ये जो हैं, ये क्या है कि आपका जो भी bookmarks है वगैरह जो भी आप किए हुए हैं पहले से, वो का सारा का सारा यहाँ पे दिखेगा, ठीक है, इस बटन से। और अगर मैं यहाँ पे आ जाऊँ और ये जो आपका प्रोफाइल आइकन दिख रहा है, ये आपका प्रोफाइल आइकन है, यहाँ से आप उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। वर्क प्रोफाइल यहाँ पे देख सकते हैं अपना मेल वगैरह। ना यहाँ पे जो थ्री डॉट्स है, ये पूरा आपका जो ऑप्शंस का है, जैसे एक बार मेन्यू बोल सकते हैं, और जो सेटिंग्स वगैरह बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपका हिस्ट्री आप देखना चाहते हैं कि आपने क्या क्या सर्च किया टुडेज़, रिसेंट टैब्स आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, download है कि आपने आज क्या क्या download किया, वो सारा चीज़ यहाँ पे दिखेगा। जैसे मैं अब दिखाऊँ तो अभी मैंने कुछ नहीं download किया है तो ये नहीं शो हो रहा है, अगर download होगा तो वो शो होगा यहाँ पे, ठीक है।
यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे पासवर्ड एंड जो भी आप पासवर्ड जैसे गूगल में सेव करते हैं और वो चीज़ों को अगर जा कर के एक्सेस करना चाहते हैं वो गूगल पासवर्ड मैनेजर में आपको मिल जाएगा। हिस्ट्री आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक्सटेंशन है जो कि कौन कौन सा एक्सटेंशन आपने ऐड किया वो एक्सटेंशन में दिख जाएगा। अगर आप अपना अब जो भी ब्राउज़र हिस्ट्री है उसको डिलीट करना चाहते हैं, ब्राउजिंग डाटा क्लियर करना चाहते हैं, तो वो क्लियर ब्राउजिंग डाटा में जा कर के आप क्लियर कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपका जूम है, जूम आउट है, जैसे प्लस मैंने किया जूम इन और जूम आउट, या फिर आप कंट्रोल बटन के साथ भी जूम आउट जूम इन कर सकते हैं, ठीक है। नाउ यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अभी जैसे आपको कोई पेज है, कोई आपने सर्च किया उसका प्रिंट निकालना है उस पेज का, तो आप सिंपली जा करके यहाँ पे थ्री डॉट्स पे और यहाँ पे प्रिंट पे भी जाके प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आप आपको जैसे मान लीजिए कि मैं बात करूँ कि आपको कोई सेटिंग्स वगैरह चीज़ के करना है, तो सेटिंग में भी जा कर के आप यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे सारा चीज़ आप सेटिंग कर सकते हैं कि आपको टू फिल पासवर्ड चाहिए नहीं चाहिए, कोई डिलीट करना है, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी देख सकते हैं, परफॉर्मेंस देख सकते हैं, अपीयरेंस है, सर्च इंजन है, ठीक है, आपका डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र सेट करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। लैंग्वेज भी सेट कर सकते हैं, आपका डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज क्या होना चाहिए, हिंदी होना चाहिए, इंग्लिश होना चाहिए, तो लैंग्वेज में भी आप जा करके यहाँ पे देखिए, जैसे मेरा इंग्लिश इंग्लिश और हिंदी है, तो आप ऐड लैंग्वेज करके आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो था हमारा Google Chrome का मैंने आपको दिखाया। जैसे ही मैं Google Chrome ओपन करता हूँ, हमारे उसी के साथ गूगल भी ओपन होता है। जो गूगल Google Chrome जो है आपका वेब ब्राउज़र्स है, जिसको यूज़ करके आप सर्च करते हो, और जो गूगल है वो आपका सर्च इंजन है। तो जैसे ही आप गूगल ओपन करते हैं, Google Chrome ओपन करते हैं, जस्ट उसके साथ ही गूगल भी ओपन हो जाता है। गूगल यानी कि जो आपका है सर्च इंजन। तो आप इसमें भी क्या क्या ऑप्शन मिलते हैं कि आप टेक्स्ट सर्च कर सकते हो लिख करके टेक्स्ट फॉर्मेट में, या फिर आप वॉइस फॉर्मेट में भी ऐड कर सकते हो। वॉइस पर क्लिक करोगे ये आपका वॉइस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अलाउ दिस टाइम्स कर दो इस ओनली, और यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप इसका माइक को भी यूज़ कर सकते हो। आप फोटो लेना चाहते हो और यहाँ पे अपलोड कर दो कोई इमेज, तो वो उस फोटो से सिमिलर चीज़ें सर्च करके आपको वो शो करेगा। ना यहाँ पे आप देख पा रहे हो छोटे छोटे आइकन्स हैं। तो ये क्या है कि जो आपको कोई कभी इंपॉर्टेंट लिंक्स वगैरह को आपको यहाँ पे एक ऐप्स के तरह इनको क्रिएट करना है, तो आप सिंपली क्या करेंगे, जैसे मैं चाहता हूँ, मैंने यहाँ पे सर्च किया गूगल स्यूट, और मैं चाहता हूँ कि जब ये लिंक जो है मैं कॉपी कर लूँ और यहाँ पे आकर के मैं एक प्लस इस पर क्लिक करूँ, इसका नेम दे दूँ मैं जी स्यूट, और मैं यहाँ पे यूआरएल इसका पेस्ट कर दूँ और मैं डन कर दूँ। तो देखिए यहाँ पे अब जी सूट का एक बन गया। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मुझे हर बार उसको क्या करना पड़ेगा, गूगल सर्च में जा कर के सर्च नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरह से हम पूरे Google Chrome को नेविगेट करते हैं। लास्ट थिंग क्या है कि आप यहाँ पे मैंने पिछले अकाउंट्स में आपको मैंने दिखाया था फ़ोटो वगैरह लगा हुआ था, तो फ़ोटो कैसे यहाँ पे कैसे चेंज करते हैं हम लोग, यहाँ पे कस्टमाइज Chrome आपको दिखेगा नीचे में कस्टमाइज Chrome, और यहाँ पे आप जाएंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह के कलर्स वगैरह आप देख रहा है चेंज हो रहा है।
बट मैं चाहता हूँ कि मेरा जो है वो कलर नहीं, यहाँ पे ये फ़ोटो चेंज हो, तो मैं फ़ोटो भी चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे चेंज थीम पे जाइए और यहाँ पे आप देखेंगे अलग अलग तरह का थीम्स है। जैसे मैंने जो रखा था यहाँ पे, कोई सा भी अभी रख लेता हूँ आपके लिए। मैंने ये लिया और इस तरह से, और मैंने इसको क्लोज़ कर दिया। तो इस तरह से आप फ़ोटो वगैरह भी, आप अगर आपका अपना फ़ोटो है वो भी आप लगा सकते हैं। कैसे लगाएंगे, यहाँ नीचे जो पेंसिल वाला आइकन से यहाँ पे जाएंगे और चेंज थीम पे जाएंगे और यहाँ पे अपलोड इमेज पे कर देंगे क्लिक। और अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे तो आप अपना जो भी ड्राइव्स वगैरह जहाँ भी रखे हैं पिक्चर, उनको क्लिक करके, और जैसे ही उस, जैसे मैं अगर दिखा पाऊँ तो यहाँ पे कुछ भी अगर मुझे मिल जाए, मैं एक बार देख लेता हूँ कोई फ़ोटो मुझे मिल जाए तो मैं उसको आपको यूज़ करके दिखा दूँ। जैसे मैं यहाँ से एक फ़ोटो भी डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे आ, आप सर्च कर सकते हैं कि wallpaper for laptop, wallpaper for PC आ रहा है यहाँ पे फोर के। मैं गया और यहाँ से अपना कोई इमेज ले लिया, चूज़ कर लिया, सिंपल सा, जैसे ये है, थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है। मैं इसको क्लिक किया और यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है, जैसे क्लियर फ़ोटो होगा थोड़ा सा लोडिंग के बाद देन आप इसको डाउनलोड करना है आपको। अभी हो गया, अब इसको राइट क्लिक करके आप सेव इमेज पे क्लिक कर लीजिए और देन यहाँ पे अपना नेम दे दीजिए इस इमेज को। यहाँ पे ये डाउनलोड में आपका सेव हो रहा है, मेरा सेव कर दिया मैंने। नाउ अब मैं आपको बताता हूँ कि अपलोड इमेज पे जाइए और देन यहाँ पे आप आ जाइए डाउनलोड्स पे, और डाउनलोड्स पे आने के बाद जो मेरा पहला ये है मैंने इसको क्लिक किया तो आप देख पा रहे हैं कि मैंने अपना जो लोकल फ़ोटो है उसको भी मैं ऐड कर पा रहा हूँ यहाँ पे। ठीक है, तो ये Google Chrome का बस छोटा सा इंट्रोडक्शन था, मैंने काफ़ी चीज़ें ही बता दिया आपको कि कैसे यूज़ करना है, क्या चीज़ें करनी है। ठीक है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं।